दोस्तों, कुछ Tasty कुरकुरा चटपटा गर्मा गर्म खाना हो तो बस ये नाश्ता बनाकर देखें। एक बार इसे बनाकर खाएंगे, समोसे कचौड़ी भी फीके लगेंगे। इसे बनाना बहुत ही आसान है। इसे बनाकर सुबह का breakfast में, बच्चों को लंच में या शाम की चाय के साथ खा सकते हैं। बहुत ही टेस्टी लगते हैं। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। रेसिपी शुरू करने से पहले आप सभी को मेरा नमस्कार। मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करें, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। दोस्तों, इस नाश्ते को बनाने के लिए यहाँ पर कटोरी में लेना है 5 से 6 चम्मच तक बेसन और इस नाश्ते को बेसन और सूजी से बनाएंगे जो बहुत ही टेस्टी बनेंगे। और इसमें 3 से 4 चम्मच डालेंगे सूजी, जिससे हमारा नाश्ता कुरकुरा बनेगा। और इसमें 1 चम्मच डालेंगे बारीक कटे हुई हरी मिर्च। हरी मिर्च अपने तीखे के अनुसार ही डालें। और 1 चम्मच डालेंगे बारीक कटे हुई लहसुन। इस नाश्ते को घर में रखे इंग्रेडिएंट्स से बना सकते हैं। और यहाँ पर देखिए बारीक कटे हुए डालेंगे प्याज 2 चम्मच के लगभग, 1 चम्मच डालेंगे दरदरा कूटा हुआ काली मिर्च और आधा चम्मच डालना है इसमें हल्दी पाउडर, आधा चम्मच डालेंगे लाल मिर्च पाउडर जिसे दरदरा कूट कर लिए हैं। और अब इसमें डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। यहाँ पर 1 चम्मच नमक डालेंगे। नमक अपने स्वाद अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। और अब इसमें पानी डालकर इसे मिक्स करेंगे। एक बार में ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे, थोड़ा सा पहले पानी डालकर इसे मिक्स करेंगे और गाढ़ा घोल तैयार करना है। और अब इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है और इसे 2 से 3 मिनट तक लगातार मिक्स करेंगे। इस तरीके से मिक्स करने से ये एकदम स्पंजी बनेंगे, फुले फुले बनेंगे। तो यहाँ पर देखिए गाढ़ा घोल तैयार कर लेना है। तो इसी तरीके से घोल तैयार करेंगे और ये एकदम परफेक्ट घोल है। तो ये फुले फुले बने, इसके लिए इसमें चुटकी भर डालेंगे बेकिंग सोडा, खाने वाला सोडा, और इसे मीठा सोडा भी बोलते हैं। तो यहाँ पर चुटकी भर ही डालेंगे और अब इसे दोबारा से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर इसे रेस्ट पे नहीं छोड़ रहे हैं और इसे लगातार मिक्स करेंगे। जितनी अच्छी तरह से मिक्स करेंगे हमारे नाश्ते उतने ही स्पंजी बनेंगे, जालीदार बनेंगे। यहाँ पर देखिए अच्छी तरह से मिक्स कर लिए हैं, घोल तैयार है। तो चलिए अब इसे बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए गैस पे कढ़ाई चढ़ाएंगे, उसमें डाले हैं थोड़ा सा तेल 100 ग्राम के लगभग, और यहाँ पर रिफाइंड तेल डाले हैं। रिफाइंड तेल जब गर्म हो जाए तब इसमें बैटर को चम्मच से डालेंगे। तो यहाँ पर मीडियम साइज़ के चम्मच है, इसमें 2 चम्मच डालेंगे। और ये बहुत ही कम तेल में नाश्ता बनकर तैयार होते हैं और बहुत ही स्पंजी बनेंगे, एकदम फुले फुले बनेंगे। तो यहाँ पर देखिए 2 चम्मच डालकर हल्का सा इसे फैला लेते हैं।
और अब इसे धीमी आंच में पका लेंगे, फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए ऊपर ऊपर एकदम जालीदार हो गए हैं और थोड़ी देर में इसे पलट देंगे। तो यहाँ पर झंझरे से इसे हल्के से इस तरह से झंझरे पे उठाकर इसे पलट देंगे और एकदम सावधानी से पलटेंगे ताकि तेल छींटे पड़े ना। तो यहाँ पर पलट कर इसे धीमी आंच में फ्राई करने हैं। और यहाँ पर देखिए उलट पुलट करके दोनों तरफ से इसे फ्राई कर लेना है। तो दूसरी तरफ से भी इसे पलट कर फ्राई कर लेते हैं और ये एकदम जालीदार बन गए हैं। तो इसे फ्राई होने में एक बार में 2 से 3 मिनट लगते हैं और ये फ्राई हो गए हैं। तो इसे झंझरे में निकाल कर थोड़ा सा तिरछा कर कर इसे निकाल लेंगे ताकि एक्स्ट्रा तेल निकल सके। और ये लीजिए एकदम Tasty कुरकुरा नाश्ता तैयार है। तो बाकी बचे हुए बैटर को भी इसी तेल में डालेंगे। तेल को दोबारा थोड़ा सा गर्म कर लेंगे। चम्मच से इस तरीके से 2 चम्मच डालकर इसे थोड़ा सा फैला लेंगे। और यहाँ पर देखिए ज़्यादा नहीं फैलाना है, थोड़ा सा ही फैलाएंगे। और इस तरीके से इसे धीमी आंच में फ्राई करना है। बाकी बचे हुए बैटर को भी इसी तरीके से फ्राई कर लेना है। तो फ्रेंड्स, आपको मेरी रेसिपी कैसी लग रही है प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताएं। और इसे धीमी आंच में बनाएंगे। और यहाँ पर सारे पीस को बनाकर तैयार कर लिए हैं और इसे अब प्लेट में निकाल लेते हैं। और एकदम Tasty कुरकुरा जालीदार नाश्ता बनकर तैयार है। इस तरीके से जब बनाएंगे तो घर में रखे सामानों से बना सकते हैं। एक बार इसे बनाकर खाएंगे, समोसे कचौड़ी भी फीके लगेंगे। और इसमें हरी मिर्च डाल देते हैं और इसे सर्व करेंगे टमाटो केचप के साथ या फिर अपनी मनपसंद चटनी के साथ खाएं, इंजॉय करें। और यहाँ पर देखिए देखने में ये कितना खूबसूरत लग रहा है और एकदम हल्का फुल्का नाश्ता है, कम तेल में बने हुए। तो एक बार आप इसे ज़रूर बनाकर देखें। सुबह का breakfast हो या बच्चों को लंच में देना हो या शाम की चाय के साथ खाना हो या फिर मेहमान को देना हो तो इसे बना सकते हैं। और एकदम Tasty और बिल्कुल नया नाश्ता है। तो यहाँ पर देखिए देखने में ये कितना खूबसूरत लग रहा है। दोनों तरफ से अच्छी तरह से फ्राई हुए हैं और एकदम कुरकुरे लगेंगे। तो इसे तोड़ कर दिखाते हैं। तो एक बार इसे बनाकर खाएंगे तो समोसे कचौड़ी भी फीके लगेंगे। और यहाँ पर देखिए एकदम जालीदार रहेंगे। तो एक बार आप इसे ज़रूर बनाकर देखें। और रेसिपी मेरी अच्छी लगे फ्रेंड्स, मेरे चैनल पे अगर आप नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं और इसे बनाकर खाएं, एंजॉय करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।